आज मैं आपको HDFC debit card का पिन चेंज कैसे किया जाता है इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपके भी पास है HDFC debit card और आप चाहते हो उस डेबिट कार्ड का पिन चेंज करना, या फिर आप भूल चुके हो HDFC debit card का पिन और आप चाहते हो उस डेबिट कार्ड का पिन रीसेट करना, तो आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही किसी भी HDFC bank के डेबिट कार्ड का पिन चेंज या फिर रीसेट कर सकते हो। तो आइए जान लेते हैं कैसे किया जाता है HDFC debit card का पिन चेंज या फिर रीसेट। मेरा नाम है सचिन और आप देख रहे हैं card pandit डॉट कॉम। मेरा वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आप चाहते हो किसी भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना जो लाइफ टाइम फ्री हो, उस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना, तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में क्लिक करना है, लिंक पर क्लिक करना है और लेके जाएगा हमारी वेबसाइट के ऊपर, जहां पर आपको मल्टीपल क्रेडिट कार्ड देखने को मिल जाते हैं और वो भी फ्री में। यहाँ पे आपको लोन अप्लाई करने के लिए भी यहाँ पे ऑप्शन है, इवन यहाँ पे आप जीरो बैलेंस वाला सेविंग अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। तो जो भी क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हो सिर्फ उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद ये लेके जाएगा ऑफिशियल SBI के वेबसाइट पर, जहां पर आपको पर्सनल डिटेल, ऑफिशियल डिटेल यहां पे फिल करनी है और ये इमीडिएट आपको बताएगा कि आपका कार्ड अप्रूव होगा या नहीं। और अगर हमारे दिए गए लिंक से आप क्लिक करते हो, अप्लाई करते हो, तो ये ज़्यादा चांसेस होते हैं कि आपको क्रेडिट कार्ड मिलने के। तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है क्रेडिट कार्ड अप्लाई करने के लिए। और ये जानकारी अगर आपको पसंद आती है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कुछ भी डाउट होता है इससे रिलेटेड तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हो। तो HDFC debit card का पिन चेंज या रीसेट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको दो से तीन तरीके बताता हूँ। आप नेट बैंकिंग में जाके, HDFC के नेट बैंकिंग में जाकर भी HDFC debit card का पिन चेंज या रीसेट कर सकते हो। दूसरा तरीका, आप ATM में जाकर भी HDFC के किसी भी डेबिट कार्ड का पिन चेंज या फिर रीसेट कर सकते हो। और तीसरा तरीका, आप मोबाइल बैंकिंग के जरिए भी HDFC के डेबिट कार्ड का पिन चेंज या फिर रीसेट कर सकते हो। यहाँ पर मैं आपको HDFC mobile banking के जरिए चेंज या रीसेट करके दिखाने वाला हूँ HDFC debit card का पिन। तो सबसे पहले आपको HDFC bank application है उसको आपको download करना है। download करने के बाद आपको इसको लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इसका इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हो, सबसे पहले आपको यहाँ पर आपका पासवर्ड इंटर करना पड़ेगा। तो मैं मेरा पासवर्ड यहाँ पे इंटर कर देता हूँ। पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे मेरा अकाउंट्स में बैलेंस कितना है, bill payment, money transfer, add pay, recharge, scan and pay यहाँ से आप कर सकते हो। तो यहाँ पे ऊपर की तरफ मेनू का आइकन है, उसके ऊपर क्लिक करना है और उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे पे करके है उसके ऊपर क्लिक करना है। और मुझे डेबिट कार्ड का पिन चेंज करना है, इसलिए यहाँ पे मैं कार्ड्स में जाऊंगा। जैसे मैं यहाँ पे कार्ड्स में आता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हो नीचे की तरफ डेबिट कार्ड करके है, यहाँ पे मुझे पिन चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेरा वीज़ा मिलेनिया डेबिट कार्ड है, ये रहा मेरा वीज़ा मिलेनिया डेबिट कार्ड। इस डेबिट कार्ड का पिन मैं भूल चुका हूँ और मैं चाहता हूँ उस पिन चेंज करना, रीसेट करना। तो इसके लिए यहाँ पे मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है और यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे मेरा वीज़ा मिलेनिया डेबिट कार्ड आ चुका है। यहाँ पे सेट पिन है और ब्लॉक करना चाहते हो तो यहाँ से ब्लॉक भी कर सकते हो। तो मुझे फिलहाल यहाँ पे पिन चेंज करना है, सेट करना है, रीसेट करना है, इसीलिए यहाँ पे मैं सेट पिन है उसके ऊपर क्लिक करूंगा। और चाहते हो कि अपग्रेड करना तो यहाँ पे अपग्रेड कार्ड करके है, यहाँ पे क्लिक कर सकते हो। इससे रिलेटेड मैंने पहले से वीडियो बना के रखा है, अगर आप चाहते हो अपग्रेड करना तो नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा। तो फिलहाल मैं यहाँ पे सेट पिन करने वाला हूँ, इसीलिए यहाँ पे सेट पिन के ऊपर क्लिक करूंगा। सेट पिन के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मेरा मोबाइल नंबर ऑटोमेटिकली डिटेक्ट हो चुका है। अगर ये करेक्ट नहीं होगा तो यहाँ पे अनटिक कर देना, तो ये आपको बाद में पिन चेंज करने के लिए आपको मोबाइल नंबर चेंज करना कंपलसरी होगा। तो यहाँ पे जो भी आपका पिन फोर डिजिट के रखना चाहते हो वो यहाँ पे एंटर करना है, फिर से री एंटर करना है और I accept पे क्लिक करके यहाँ पे कंफर्म करना है। तो मैं यहाँ पे मेरा पिन है वो यहाँ पे एंटर कर दूंगा और कंफर्म पे क्लिक करता हूँ। और यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे मेरा पिन इंटर किया है और यहाँ पे I accept है उसके ऊपर क्लिक करूंगा और नीचे की तरफ कंफर्म का बटन है उसके ऊपर क्लिक करता हूँ। जैसे उसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे वेरीफाई के लिए मेरे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पे इंटर करना होगा। तो मैं कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करूंगा। कंटिन्यू के क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हो मेरे नंबर पर एक मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पे मुझे इंटर करना है, double seven nine seven five one. OTP enter करने के बाद नीचे की तरफ कंटिन्यू का बटन है उसके ऊपर क्लिक करना है। और यहाँ पे देख सकते हो you have successfully set your debit card pin. तो अभी मेरा डेबिट कार्ड का पिन है वो सेट हो चुका है, चेंज हो चुका है, रीसेट हो चुका है। तो अगर आप भी भूल जाते हो अपने डेबिट कार्ड का पिन या फिर आप चाहते हो चेंज करना अपने डेबिट कार्ड का पिन, तो कुछ इस तरह से आप घर बैठे अपने मोबाइल से ही कर सकते हो। तो मुझे उम्मीद है ये छोटी सी जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।